दोस्तों नमस्कार, कर्नल Ajay CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 19 दिसंबर सन 2023। दोस्तों Ajayastromoneyguru अपने 1 लाख सब्सक्राइबर और 1 करोड़ व्यू साल 2023 के लक्ष्य को समय से पहले पूरे करने की खुशी में आप सभी को धन्यवाद प्रेषित करते हैं। साथ साथ सभी सब्सक्राइबर्स को पेड सब्सक्रिप्शन में एक सौगात भी ऑफर करते हैं। सभी सब्सक्रिप्शन में buy one get one free, यानी एक सब्सक्रिप्शन खरीदने पे दूसरा सब्सक्रिप्शन निःशुल्क मिल सकता है। दोस्तों विशेष छूट और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। दोस्तों खबर निकल के आ रही है, यमन के पास सुएज, सुएज कैनाल के पास आतंकवादी हमलों के कारण क्रूड तेल और खाद्य तेलों की सप्लाई में बाधा उपस्थित हुई है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि स्वेज नहर के पास, यमन के पास आतंकवादी द्वारा मिसाइल और ड्रोन हमले के, के पे व्यापारिक जहाजों पर हमले की वजह से क्रूड तेल और खाद्य तेलों की सप्लाई में बाधा उपस्थित हो गई है, जिससे मलेशियन palm oil मार्च वायदे के बाजारों में सोमवार को शानदार तेजी दर्ज हुई है और ये 35 रिंगिट बढ़कर तीन हज़ार सात सौ चौंसठ रिंगिट पर बंद होने के समाचार हैं। गौरतलब है कि स्वेज नहर कैनाल में यमन के पास आतंकवादियों द्वारा क्रूड पाम तेल और खाद्य तेलों के जहाजों पर मिसाइल्स मिसाइल्स और ड्रोन के हमले के बाद अधिकांश शिपिंग कंपनियों में कंपनियों ने स्वेज नहर स्वेज नहर नहर के का जो मार्ग है, जल मार्ग, उसको चेंज करने के का मानस बना लिया है। गौरतलब है कि चार शिपिंग कंपनियों ने स्वेज कैनाल के माध्यम से जहाज भेजना बंद कर दिया है और इस घटना के बाद अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कच्चा तेल और खाद्य तेलों में सप्लाई बाधित हो गई है। ग्लोबल सोया ग्लोबल सोया तेल बेंचमार्क अर्जेंटीना एफओबी की कीमतों में भी पिछले सप्ताह जीरो दशमलव आठ प्रतिशत बढ़कर ये नौ सौ पाँच डॉलर प्रति टन हो गई है। पिछले दो हफ्तों में सोयाबीन की कीमतों में तेरह दशमलव तेरह दशमलव जीरो छह प्रतिशत की गिरावट आई थी। गौरतलब है कि हमने आपको आपको याद होगा, हमने कहा था कि समय पर मुनाफा वसूल करना उचित रहेगा। गौरतलब है कि तीन हफ्ते पहले अर्जेंटीना सोयाबीन की तेल की कीमतें एक हज़ार तैंतीस डॉलर थी, जो घटकर आठ सौ अट्ठानवे डॉलर तक गिरने के बाद पिछले हफ्ता इसकी इसकी कीमत में आठ सौ अट्ठानवे डॉलर से बढ़कर नौ सौ पाँच डॉलर हो गई है। पिछले सप्ताह के अंत तक कच्चे तेल की कीमतों में भी सुधार होने से सोयाबीन की ते, के सोयाबीन तेल की कीमतों में गिरावट रुक गई है और ब्राजील में दो सप्ताह के दौरान हुई बारिश से सोयाबीन की फसल कोई बड़ा फायदा नहीं होने के समाचारों को के भी सोया तेल की तेजी को बल मिला है।
दूसरी ओर यदि सूरजमुखी तेल देखें तो ग्लोबल स्तर पर सनफ्लावर तेल की कीमतों में लगातार तीसरे सप्ताह दर, दर, गिरावट दर्ज हुई है और तीन सप्ताह में ये दस दशमलव सात नौ प्रतिशत की गिरावट सूरजमुखी तेल यानी सनफ्लावर तेल के अंदर देखी गई है। गौरतलब है कि हमने आपको नवंबर महीने के फर्स्ट के सेकंड वीक के बाद में इसमें सूरजमुखी तेल के अंदर गिरावट की अग्रिम विश्लेषण दिया था। गौरतलब है कि ग्लोबल palm oil तेल की बात करें तो उसका बेंचमार्क इंडोनेशिया एफओबी की कीमतें पिछले सप्ताह जीरो दशमलव छः प्रतिशत बढ़कर आठ सौ चौवालीस डॉलर हो गई है, जो कि पिछले दो सप्ताह में छः दशमलव तीन पाँच प्रतिशत कम थी। तीन सप्ताह पहले इंडोनेशिया क्रूड पाम तेल की कीमत आठ सौ पैंसठ डॉलर थी और इंडोनेशिया में बायोडीजल बनाने के लिए पाम तेल की बढ़ती खपत और अल नीनो के प्रभाव के कारण साल 2024 में मलेशियन इंडोनेशिया में पाम तेल के उत्पादन में कमी की संभावना के कारण पिछले सप्ताह क्रूड पाम तेल की कीमतों में भी तेजी दर्ज हो गई है। दोस्तों, वर्तमान में क्रूड पाम तेल की तुलना सोयाबीन की तेल की प्रीमियम पैंसठ डॉलर प्रति टन है, जो पिछले सप्ताह तिरसठ डॉलर था। इस प्रकार क्रूड पाम तेल की तुलना में सोया, सोयाबीन तेल का प्रीमियम अभी भी बरकरार है। वर्तमान में क्रूड पाम तेल का प्रीमियम सूरजमुखी तेल की तुलना में पचपन डॉलर प्रति टन है, जो पिछले सप्ताह पच्चीस डॉलर था। तीन सप्ताह, तीन, थ्री वीक्स पहले भी कच्चे पाम तेल का प्रीमियम सूरजमुखी तेल की तुलना में पचपन डॉलर था। तो दोस्तों, ये एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम है जिससे अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में खाद्य तेलों की कीमत में फर्क पड़ सकता है। दोस्तों, हमारा प्रयास ये है कि हर छोटी बड़ी घटना जो कि ऑयल सीड्स या तिलहन से संबंधित है वो आप तक पहुंचाएं। आपको हमारा चैनल कैसा लगता है अपनी राय अवश्य दीजिए। साथ साथ यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को यदि पुश कीजिए। यदि आप हमारा चैनल facebook पर देख रहे हैं तो पेज को को लाइक और फॉलो अवश्य कीजिए। एक और महत्वपूर्ण बात, हमारा channel Ajayastromoneyguru channel के लिए साल 2023 का एक लक्ष्य निर्धारित किया गया था कि एक लाख व्यू, एक लाख सब्सक्राइबर और एक करोड़ व्यू, ये हमारा लक्ष्य समय से पहले पूरा हो गया है 16 दिसंबर को। इसकी खुशी में आप सबसे पहले मैं आपको सभी दर्शक बंधुओं को अपनी पूरी टीम की तरफ से धन्यवाद प्रेषित करता हूं। साथ-साथ एक रिटर्न गिफ्ट के रूप में सब्सक्रिप्शंस के ऊपर लगभग 50% तक की छूट की भी ऑफर आप तक है। अधिक जानकारी और विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.